हालो फ्रेंड्स वेल्कम एक टो मैं यूट्यूब चैनल दवाने क्लासेज तो गाइज आज हुआ है शास्त्री टेट 10 दिसंबर 2022 को इस वीडियो में हम देखेंगे शास्त्री टेट में जो भी जीके के क्वेशन्स आई थे वो सब और साथ में कुछ क्वेशन्स मैंने आपकी जरूर है करेंगे तो शुरू करेंगे सबसे पहले कुछ क्रंट अफियर्स के क्वेशन के साथ उसके पात शास्त्री टेट की जीके सेक्शन पर आएंगे तो फॉर्स क्वेशन इस किरन बेदी चेतन भगत सुशील चंद्र डी नन अफ्टीज फियर्लेस गवर्नेंस बुक के ऑथर है किरन बेदी ऑप्षने इस दे राइट आंसर और साथ में आप कमेंट भी कर सकते हो क्योंकि यह वीडियो भी लाइफ चल रही है ओके तक कि आपको पता चल जाएगा कि किस तरह की प्रिक्परेशन है अभी तक अन्यों बहुत सारी वीडियो है चैनल की प्लेलिस्ट में उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वह आपकी बहुत ज्यादा हल्प करेगी क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेशन हैं आपके चाइल साइकॉलजी के सब्सक्रिप्स में प्लेशन होंकि रॉप्शन हैं और मां सुप्षाटी जाता है और में आपके फॉर्फंशन चैनल करेशन है जाता है फोर फैब को फॉरररी को next question who has been appointed as the brand ambassador of Uttarakhand recently हाल ही में Uttarakhand का brand ambassador किसको बनाया गया है बिराट कोहली, अमिताब, बच्चन, अक्षे कुमार D. None of these right answer is option C अक्षे कुमार को बनाया गया है which state government has recently started self-defense training program for girls केरल, महारास्टर, उडिसा, D. Karnataka right answer is option D Karnataka ने एक self-defense training program शुरू किया है लड़कियों के लिए what is the theme of financial literacy week 2022 don't share OTP, go digital, go secure, be literate, D. None of these right answer is option B go digital, go secure it is the theme of financial literacy week 2022 next question what is the rank of India in the democracy index 2022 40th, 45th, 46th, 50th right answer is option C 46th next question what is the official new name of Turkey Turkey का भी नाम बदला गया है और क्या नाम रखा गया है तुर्कान, तुर्कीमा, तुर्क, तुर्किये right answer is option D तुर्किये नाम बदला गया है तर्की का भी next question which of the following institute has launched किसान मोबाइल आप IIT Delhi, IIT कानपूर, IIT खड़कपूर, IIT रूडकी right answer is option D IIT रूडकी ने अभी किसान मोबाइल आप लाँच की है यहां तक होगे हमारे current affair के questions जो मैंने आपको बोला था अब चलेंगे उन questions पर जो शास्तरी टेटके जी के section में आये थे which of the following is a man-made lake इन में से कौन से एक मानव निर्मित जील है रिवाल सर गोविंद सागर भ्रिगू डी डल लेक तो यह है हमारी गोविंद सागर जील जो हिमाचल परदेश की सबसे बड़ी man-made lake है और आपको कमेंट करके बदाना है कि कौन से डिस्ट्रिक में है गोविंद सागर जील अगला प्रशन है which of the following is a state flower of हिमाचल परदेश राज की अपुष्प red rhododendron, pink rhododendron, pink rose, white rose आप सभी को पता होगा इसका अंसर pink rhododendron, गुलाबी बुराश जिसको आप बोलते हो अगला प्रशन है how many members elected to Rajya Sabha from Himachal Pradesh Rajya Sabha के लिए Himachal Pradesh में कितनी सीटे है तो ये हैं कुल तीन सीटे और लोक सभा के लिए हैं चार सीटे who was the first lady speaker of Himachal Pradesh Vidhan Sabha Himachal Pradesh Vidhan Sabha की पहली महिला speaker Vidya Stokes, Aasha Kumari, Sarveen Chaudhary, Vipalab Thakur right answer is option A Vidya Stokes next question oldest hydroelectric project of Himachal Pradesh इस question के बारे में कल भी हमने बात की थी तो right answer is शानन सबसे पुराना hydroelectric project जो जुगिंदर नगर में है तो आप देख सकते हो बहुत ही easy questions आप से आज पूछे गए थे next question in which year धामी bullet incident happened जो धामी गोली कांड था वो किस वरश हुआ था जुलाई 1939 नेक्स वान लाल चंद प्रार्थी वाज रेजिडेंट आफ विच डिस्टिक लाल चंद प्रार्थी किस जुले के रहने वाले थे कुल्लू मंडी शिमला सिर्मौर राइट अंसर इस ऑप्शन है कुल्लू next question where is state level नलवाडी fair held in हिमाचर प्रदेश बहुत easy question है आप देख सकते हो जो नलवाडी मेला है वो कौन से डिस्टिक में लगता है तो नलवाडी मेला लगता है सभी को पता है बिलासपुर में और कौन से मैदान में जो लुहनू मैदान है वहाँ पर option A okay शिम्ला वस डिकलेर्ड summer capital of British India तो ये question भी हमने कल देखा था अपनी सीरीज में की शिम्ला को summer capital कब घोशित किया गया British India का okay right answer is option B 1964 को next one who is journal secretary of UNO at present UNO के journal secretary कोन है अभी Antonio Gutris Jack Hammers kajoled Betros Ghali D none of these right answer is option A Antonio Gutris next question the first Indian noble literate was Sir C.V. Raman Mother Teresa S. Chandrasekhar D. Ravinder Nath Tagore right answer is option D that is Ravinder Nath Tagore और उनको Nobel Prize मिला था 1913 मे okay next one what is the motto of Commonwealth Games 2020 जो 2022 में Commonwealth Games हुई थी उनका motto क्या था and कहां पर हुई थी ये भी question पूछ लिया जा सकता है तो Commonwealth Games हुई थी विर्मिन्गम जो है इंगलेंड में and इसकी थी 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 game for everyone come and play play with passion none of these right answer is option A game for everyone ये इसका motto था okay next one highest peak of Himachar Pradesh बहात इसी question सबसे उंची चोट Himachar Pradesh की शिला okay शिला peak longest river of Himachar Pradesh again बहात इसी question सबसे लंबी नदी Himachar Pradesh की सतलुच नदी in which year Kalka Shimla Railway Line we made was ready again easy question Kalka Shimla Railway Line का बनी 1903 okay next one only organization concerned with children's welfare over the world UNICEF, UNESCO, UNFP, UNI IDO right answer of this question is option A UNICEF and its full form is United Nations Children's Fund okay तो ऐसी organization which concerned with children's welfare next one why skies seem blue Akash Neela क्यूं प्रतीत होता है कौन सा phenomenon वहां पर है due to radiation due to distance due to dispersion due to refraction right answer is option D refraction की वज़़ से from which book the national song Vandematram is to be taken जो हमारा national song है Vandematram वो किस पुस्तक से लिया गया है गितांचली अनन्दमठ सत्यर्थ प्रकाष हितो पदेश right answer is option B अनन्दमठ से next one who is the captain of women cricket team of India Indian women cricket team की captain कौन है हर्मन प्रीत कौर स्मृती मंधाना जूलन गोस्वामी शेफाली वर्मा right answer is option A हर्मन प्रीत कौर 28 who was the founder of Hindu महसभा Hindu महसभा के founder Acharya Narendra Dev Shri Shiyam Prisad Mukherji Madan Mohan Malviya A.K. Gopalan right answer is option C Madan Mohan Malviya next one who was the president of America at the time of a 9 by 11 incident Bill Clinton George Bush Jimmy Carter Nixon right answer is option B George Bush okay next one when was national flag adopted Rastriya Dhuaj को कब अपनाया गया 26th January 1950 15 August 1947 22 July 1947 14 August 1947 right answer is option C 22 July 1947 okay next one Somnath Lehri was a member of which party socialist Congress Am Aadmi Party communist right answer is option D that is communist party okay next one when was Deen A. Ilahi founded right answer is option B 1582 1582 who was killed who was killed by his commander was Andim Amore Sashak kone hai jinn ko unke hi commander ne maar diya tha Dasharath Kunal Samprathi Breda Bredaarth right answer is option D that is Bredaarth aur unko kis kisne maara tha unke commander unke naam tha Pushyamitra shunga okay right answer is option D next one G20 group was established in so G20 group was established in 15 16 December 1999 question number 36 where is Satya Mev Jayite taken Satya Mev Jayite kahaan se liya gaya hai ramayan mundaka upanishad arth shastra D mahabharat right answer is option B mundaka upanishad se liya gaya hai Satya Mev Jayite next one world health day celebrated on world health day kab manaya jata hai 7 March 7 April 8 March 1st Sunday of August right answer is option B 7 April ko manaya jata hai Vishwa swasthe divas now last question which of the following is not correctly match heme se kya correctly match nahi kiya gaya hai so Ravish Ankar voh eek sitar player MF Hussein yahaan tabla likhha gaya hai this is right option kyunki aapse yehi puchya gaya ki kone sa correct match nahi kiya gaya mf mf hussein was an artist ok baki sa hiya arkan ra novelist kafi azami is a point ok right answer is option B mf hussein so guys that's all for today's video aaj hum nne dhekhi jho shastri tit may g ke section tha uske 30 questions and 8 questions dekhi hum nne crunt affairs ke video kaisi laghi informative laghi ho toh video ko like karen jahe ko subscribe n kaya toh please do subscribe and also share this video with your friends too thank you so much watching bye bye check care you